गुद मॉर्णिंग बचलो कैसे हैं सब बढ़िया चलो बई चुट्टियों में बसी बहुत ज़्यादा हो गई अब थोड़ी बहुत पढ़ाई भी कर लिया करा तो पढ़ाई की शुरुवात कैसे करते हैं आज सब लोग सबसे पहले कुछ बेसिक जो है डिजाइन बनाने वाले हैं ड्रोइंग करनी है तो चलो शुरू करते हैं सबसे पहला पो क्या करना है कि आपको एक डंडा बनाना है एक काम करो अब अपने नोट बुक में जो है आप 10 टाइमस ऐसा ही डंडा बनाओगे ओके कांटिंग करूंगा मैं वान टू थ्री फोर फाइव सिक्स ओ टेन तक आप पूरा कर लोगे इसको ओके पैरेंट्स भी साथ में होंगे तो वो क्या करेंगे वो आपको जो है नोट बुक में दो ऐसे ऐसे डॉट दे देंगे ठीक है एक उपर में बना दिया डॉट एक जो है नीचे में बना दिया डॉट और फिर आप जो है पैंसिल से इसको जो है मिला दोगे पैंसिल पकरते बाग एक important चीज़ ध्यान रखना है कि हमेशा जो है three finger grip होना चाहिए ये दोनों finger जो है बाहर रहेगा इन तीनों finger से पकरना है pencil को ऐसे नहीं पकरना है ऐसे नहीं पकरना है proper पकरना है तीनों उंगलियों से जो है इसको पकरना है तब ही आपको लिखना है इससे आपके handwriting जो है वो देरे देरे बहतर होगी pencil का grip proper रहना जो है वो बहुत ही जरूरी है समझे की नहीं चलो भई तो आपने अभी जो है क्या बनाना सिखा डंडा बनाना सिख लिया नहीं और ये ख़ड़ा वाला डंडा है खूटा है प्रपर खड़ा वाला खूटा है अब ऐसा करता है कि एक जो है डंडा अगर जमीन पे गिर जाए जमीन पे गिरा हुआ डंडा ये देखो एक गोला बनाया इधर गोला बनाया और इसको मिला दिया डंडा क्या हो गया जमीन पे गिर गया मान लो कि आपका डंडा जो है वो जमीन पे गड़ा हुए है लेकिन बारिश में बहुत देट पानी लग गया और उसकी वज़ा से डंडा आपका जूग गया अब मान लो कि आपने लड़ू खड़ीदा आपको गिफ्ट किया है लड़ू खाने में चलगता है कि ने मीठा रखता है गोल मतूल तो ये लो तुम्हारा लड़ू खालो मजाया ओके चलो अब लड़ू खा लिए तो मान लो कि तुमने आधा लड़ू खा लिया तो अब क्या बन गया हाफ सर्कल राइट तो पूरा लड़ू जो है वो हो गया आपका सर्कल आधा लड़ू जब आपने खा लिया तो क्या बचा आपके पास half circle तो आपको बस एक काम करना है आज दिन भर में आपको 10 जो है ख़रा खुटा बनाना है 10 बार जो है ये ख़रा खुटा बनाओगे आप फिर उसके बाद 10 टाइम्स जो है आप slanted line बनाओगे जुका हुआ खुटा फिर जो है आप slipping वाला बनाओगे गिरा हुआ देंडा देंडा जमीन पर गिर गिर गिया है स्लिपिंग लाइन हो गिया ये उसके बाद आप 10 पूरा पूरा लड्डू बनाओगे circle और फिर जो है आप 10 जो है आप आधा खाया हुआ लड्डू बनाओगे semi circle so can you do that your today's task पूरा करना है इसको और बढ़ी हासी करना है और जब ये सब हो जाए उसके बाद आप जो है एक पेज पर अच्छा सा smiley face बना देना happy face आपकी तरह खुश ओके? Have a nice day